गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. तो हम पढ़ रहे हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, Maurya Vansh के बारे में। सबसे पहले हमने पढ़ा Maurya Vansh की स्थापना किसने की, चंद्रगुप्त मौर्य ने की। उसके बाद हमने जब कुछ सोर्सेज देखे, मेन सोर्सेज जहाँ से हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में या Maurya Vansh के बारे में हमें पता चलता है। उसके बाद हमने देखा जैसे कि मेगस्थनीज की इंडिका में जो हमने डिस्कस किया कि उस, उसमें क्या लिखा है Maurya Vansh के बारे में। फिर हमने जब वो अर्थशास्त्र में, जो कि चाणक्य के अर्थशास्त्र में देखा कि उसने जो वो क्या क्या लिखा है, वो जो हमने डिस्कस किया। उसके बाद हमने देखा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जो वो लास्ट में जैन धर्म को अपना लिया था। उसके बाद जो बिंदुसार के बारे में डिस्कस किया, उसके पुत्र। उसके बाद हमने अशोक के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो अशोक ने लड़ा था कलिंग का युद्ध, उसके बाद उसने जब वो बौद्ध धर्म अपना लिया था। तो क्यों अपनाया उसने बौद्ध धर्म, क्या क्या उसके परिणाम निकले कलिंग युद्ध के, कलिंग युद्ध इतना खतरनाक क्यों था, वो आज हम डिस्कस करेंगे। काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। कलिंग युद्ध से रिलेटेड जो वो बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अशोक के बारे में पूछा जाता है कि अशोक ने धम्म नीति को अपनाया, क्यों अपनाया, क्या क्या उसमें, फिर उसके बाद क्या क्या हुआ, ठीक है। तो कई सारी बातें जो वो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है कलिंग के युद्ध के परिणाम। सबसे पहले देखिए कलिंग की विजय के अत्यंत महत्वपूर्ण परिणाम निकले, ठीक है। तो डॉक्टर ए के मजूमदार ने कहा है कि कलिंग का युद्ध सम्राट के जीवन तथा संभवतः भारतीय इतिहास में एक जो वो परिवर्तन परिवर्तनीय मोड़ जो वो सिद्ध हुआ। तो सबसे पहला जो पॉइंट है यहाँ पे वो ये है कि भेरी घोष के स्थान पर जो वो उसने धम्म नीति को अपनाया, ठीक है। कौन सी नीति को अपनाया उसने? धम्म नीति को अपनाया। तो देखिए ये जो वो एक उसके बाद जो वो एक महान क्रांति जो वो उत्पन्न की, ठीक है। कलिंग की विजय ने जो वो अशोक के व्यक्तिगत और राजनीतिक जीवन में जो वो एक महान क्रांति उत्पन्न की। देखिए कलिंग के युद्ध में जो रक्त की नदियाँ, ठीक है, बहुत सारी कहा जाता है कि ऐसी नदियों के जैसे जो वो खून बह रहा था, ठीक है। तो उसको देख देखकर जो वो अशोक भी खुद भी खुद वह कांप उठा, ठीक है। तो उसने जो वो उसका जिम्मेदार जो वो खुद को ठहरा लिया, ठीक, खुद को ठहराया और उसने जो वो युद्ध नीति को सदा के लिए त्याग करने का निर्णय लिया और कलिंग की विजय उसकी प्रथम और आखिरी विजय प्रमाणित हुई। अशोक ने अब जो वो भेरी घोष, भेरी घोष का मतलब होता है युद्ध घोषणा की नीति, ठीक है, को छोड़ करके जो वो धम्म नीति, धम्म घोष नीति को अपना लिया, धम्म घोष नीति को अपना लिया। आपको पूछा जा सकता है कि धम्म नीति जो वो किसने अपनाई थी, तो वो कलिंग के युद्ध के बाद जो वो अशोक ने अपना ली थी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे कि अशोक के व्यक्तिगत जीवन पर जो वो बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा, ठीक है, बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। देखिए अशोक जो वो पहले एक बहुत ही ऐश्वर्य का जीवन जो वो व्यतीत करता था, ठीक है, जैसे हजारों पशुओं को जो वो मारना, ठीक है, शिकार खेलना, उसका पशुओं की लड़ाई करवाना, ठीक है, कई सारे। तो इसके बाद जो वो उसने जो वो बिल्कुल शिकार खेलना बंद कर दिया, मांस खाना बंद कर दिया और भोग विलासी जीवन को सदा के लिए जो उसने तैयार कर त्याग कर लिया और एक आदर्श जीवन व्यतीत करना जो उसने आरंभ किया।
नेक्स्ट पॉइंट है वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट नंबर थ्री, बौद्ध धर्म का प्रचार किया उसने, ठीक है, क्या कि प्रोपगेशन ऑफ बुद्धिज्म। देखिए अशोक जो वो उससे पहले जो वो शिव धर्म का एक बहुत बड़ा उपासक था, ठीक है, वो शिव धर्म, शिव की पूजा करता था पहले, लेकिन युद्ध के भयानक दृश्यों को देखकर जब वो उसका आ, मन जो वो बहुत ही प्रभावित हुआ, ठीक है, उसने जो वो बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया। देखिए बौद्ध धर्म को स्वीकार उसने क्यों किया, क्योंकि बौद्ध धर्म जो वो अहिंसा में विश्वास रखता है, ठीक है। आपने देखा होगा जो भी लामास होते हैं, ठीक है, वो जो वो बौद्ध बुद्ध को मानते हैं, बौद्ध धर्म को मानते हैं। तो देखिए आपने उनको देखा होगा ध्यान से, तो कभी भी वो जो वो लड़ाई झगड़े जो वो करते हुए कभी भी आपने नहीं दिखाई दिए होंगे आपको, कभी भी नहीं, ठीक है। तो वो जो वो अहिंसा में विश्वास रखते हैं, ठीक है। तो इसलिए अशोक ने भी जो बौद्ध धर्म को लोकप्रिय बनाने के लिए जो वो बहुत सारे प्रयत्न किए। अशोक के अथक यत्नों के फलस्वरूप ही बौद्ध धर्म न केवल भारत में बल्कि बहुत देशों में भी फैल गया, ठीक है। तो ये किसके कारण हुआ था, अशोक के ही कारण हुआ था, क्योंकि अशोक ने जब अपने पुत्र पुत्री को भी श्रीलंका और कई और जगह भी भेज दिया था प्रचार के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है धम्म की स्थापना की उसने। तो कलिंग के युद्ध के परिणाम जो वो अशोक ने जो वो धम्म की स्थापना की, हाँ ठीक है। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य तो था मानवता की समृद्धि, ठीक है, मानवता की समृद्धि। तो मुख्य सिद्धांत जो वो बड़ों का आदर करना, जैसे बच्चों से प्रेम करना, दान, अहिंसा, सत्य बोलना अर्थात धार्मिक सहिष्णुता थी। इस धर्म को जो वो लोकप्रिय बनाने के लिए अशोक ने इन नियमों को शिलाओं, स्तंभों पर जो वो अंकित करवाए। तो आज भी जो वो कई सारे अशोक के शिलालेख जो वो हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लिखा है यहाँ पे अशोक ने जो वो स्वयं अपना जीवन इन सिद्धांतों के अनुसार जो वो ढाल लिया। नेक्स्ट है लोगों का कल्याण। तो बहुत लोगों का जो वो उसके बाद कल्याण किया, जैसे सड़कें बनवाई उसने, छायादार वृक्ष लगवाए किनारों पर, पानी पीने के लिए कुएं खुदवाए उसने, ठीक है, राज्य भर में जो वो सरायें बनाई उसने, और बहुत कुछ, ठीक है। जैसे पशुओं के लिए भी अस्पताल बनाए, मनुष्य के लिए तो बनाया ही, लेकिन पशुओं के लिए भी उसने अस्पताल बनाए। उसके बाद अशोक ने जो वो इन कार्यों के उनका नाम विश्व, मतलब कि उसके इन कार्यों से जो वो विश्व में इसका नाम जो वो अमर हो गया, अशोक का नाम जो वो अमर हो गया। नेक्स्ट है सैनिक अयोग्यता। अब आप सोच रहे होंगे ये अयोग्यता कैसे होगी, ठीक है। अब देखिए कोई सैनिक होंगे, अब वो कितनी टाइम तक जो वो वो लड़ेंगे नहीं, हथियार चलाना चलाएंगे नहीं, तो वो जो वो अयोग्य हो जाएंगे, ठीक है, वो भूल जाएंगे। तो वैसा ही हुआ सैनिक अयोग्य, और इसका इसके कारण भी जो वो मौर्य साम्राज्य, मतलब यह एक कारण जो वो मौर्य साम्राज्य का पतन का कारण भी माना जाता है, सैनिक अयोग्यता। देखिए क्या हुआ कि भयंकर परिणामों को देखकर अशोक ने जो वो सदैव के लिए युद्ध नीति का तैयार कर लिया, ठीक है, इसलिए उसकी सेना पर, मौर्य सेना पर जो वो प्रभाव पड़ा। धीरे धीरे सैनिकों में जो वो युद्ध कला, वीरता और निपुणता जो वो खत्म हो गई या कम हो गई। फलस्वरूप जब अशोक के उत्तराधिकारियों के समय जब वो यूनानियों ने पंजाब पर आक्रमण किया तो मौर्य सेना उनका सामना नहीं कर पाई और उसने जो वो मौर्य साम्राज्य, मतलब कि मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण जो वो बनी।
नेक्स्ट लिखा है साम्राज्य का विस्तार। देखिए साम्राज्य का तो काफी विस्तार हुआ उसके बाद भी, जैसे कलिंग की विजय के कारण जो अशोक के साम्राज्य में और वृद्धि हुई, उसके साम्राज्य जो वो उत्तर में हिमालय पर्वत से लेकर दक्षिण में मैसूर तक, पूर्व में जो बंगाल से लेकर पश्चिम में जो अरब सागर तक, जो वो उत्तर पश्चिम में जो वो हिंदू कुश पर्वत तक फैल गया था। देखिए यहाँ पे होता पूर्व, ये पश्चिम है, ये उत्तर है और ये दक्षिण है। देखिए जैसे यहाँ पे पूर्व है और ये दक्षिण है, तो इसके बिल्कुल बीच नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा है। अगर मैं फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव काट करके ऐसे लाइन लगाऊं तो ये बनेगा पूर्व दक्षिण या दक्षिण पूर्व, आप यहाँ पे बोल दो। वैसे यहाँ पे ये वाली जो लाइन होगी वो जो वो पूर्व और उत्तर या उत्तर पूर्व होगी, ठीक है। तो ऐसे आप इसको समझिए, ऐसे बताया है यहाँ पे कि कहाँ से कहाँ तक, दक्षिण में जो वो मैसूर तक, नीचे मैसूर है, ठीक है। पूर्व में बंगाल से लेकर, पूर्व यहाँ पे बंगाल से लेकर पश्चिम में अरब सागर, यहाँ पे अरब सागर है, हाँ, ठीक है। तथा उत्तर पश्चिम, अब देखिए उत्तर पश्चिम कहाँ पे है, तो उत्तर पश्चिम यहाँ पर होगा, उत्तर पश्चिम यहाँ, सॉरी पूर्व पश्चिम, उत्तर पश्चिम जो वो ऊपर की साइड होगा, क्योंकि उत्तर तो ऊपर वाली साइड होता है, ठीक है। उत्तर पश्चिम में हिंदू कुश पर्वत तक फैल गया था, आ, तो इसको भी आप याद रखिए, ठीक है। नेक्स्ट लिखा है अंत में जो वो डॉक्टर के सी चौधरी ने अपने शब्दों में बताया कि कलिंग की विजय ने जो वो मगध तथा भारत के इतिहास में एक नए, मतलब कि एक युग का अंत हो गया, ठीक है। उसके बाद एक युग का जो अंत हो गया, इसने जो वो शांति और समृद्धि के एक नए युग का जो वो सूत्रपात किया। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे मौर्य शासन व्यवस्था के बारे में, और कैसी जो वो वहाँ पे शासन व्यवस्था थी, ठीक है। जैसे कि राजा जो वो कैसे थे, प्रधानमंत्री कौन हुआ करता था, पुरोहित का क्या काम होता था, सेनापति कौन होता था, ठीक है। तो सब कुछ जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे करेंगे। Okay, thank you and have a nice day.